हेलो बच्चों, मैं हूं अजय सर, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में welcome है। आज हम क्लास एट से एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। A cyclist cover 12 kilometre in 3 hours, how much time will be taken by him to cover 20 kilometres. एक साइक्लिस्ट है जो 12 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने में 3 आवर्स का टाइम उसको लग रहा है। तो आपसे पूछा गया है कि वो 20 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा तो उसको कितना टाइम लगेगा, ठीक है। यहाँ पे अपने को टाइम फाइंड करना वो भी आवर्स में। तो देखिए अब यहाँ पे एक आप सपोज कर लेना, let a cyclist cover 20 kilometre in X hour. हमने एक्स आर में अभी सपोज कर लिया है ना। अब इसमें एक आप टेबल बनाना और इसमें पुट करना। देखिए डिस्टेंस 12 किलोमीटर, 12 किलोमीटर ट्रैवल करने में कितना टाइम लग रहा है, 3 आवर्स, ठीक है। आपसे पूछा गया है 20 किलोमीटर्स कवर करने में डिस्टेंस कितना टाइम लगेगा। हमने क्या सपोज किया है, एक्स, ठीक। ये हमने बना लिया, टेबल में फिलअप कर लिया वैल्यू। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है हमारा डायरेक्ट वेरिएशन का है, तो हम डायरेक्ट वेरिएशन वाला फॉर्मूला से बनाएंगे इसको। तो यहाँ पे हम लिखते हैं फॉर्मूला जो कि है हमारे पास x one upon y one is equals to x two upon y two. ये हमारा एक्स वन है, ये y one, x two, y two. आइए सारे वैल्यू पुट करते हैं। देखिए एक्स वन किसके इक्वल है, 12 के, वाई वन थ्री के इक्वल, एक्स टू इक्वल है ट्वेंटी के और वाई टू इक्वल है एक्स के। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स का मल्टीप्लाई 12 से और 3 का मल्टीप्लाई इस 20 से, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स और ये हो जाएगा ट्वेंटी इंटू थर्टी। अपने को इस एक्स का वैल्यू फाइंड करना है तो ये जो साथ में 12 है वो इसके अपॉन में आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये कुछ हो जाएगा x is equals to twenty into three upon twelve, three one जा थ्री, थ्री फोर जा फोर, वन जा फोर, फोर फाइव जा, so x is equals to five. और अपने को टाइम फाइंड करना है तो ये अपना आंसर जो है वो आवर्स में आ जाएगा, ठीक है। तो साइक्लिस्ट को 20 किलोमीटर्स कवर करने में कितना टाइम लगेगा, 5 आवर्स लग जाएगा, ठीक है। यही हमारा आंसर हो गया बच्चों। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है the wages of 25 labourers is rupees 1250, what is the amount of wages for 40 labourers. देखिए 20 लेबरर्स मीन्स मजदूर और वेजेस मीन्स मजदूरी, ठीक है। देखिए 25 लेबर्स हैं, वो कोई काम कर रहे हैं तो उनको मजदूरी के तौर पे मिल रहे हैं 1250 रुपीज़, ठीक है। 25 लेबर्स को कितने मिल रहे हैं, रुपीज़ 1250। तो आपसे पूछा गया है कि 40 लेबरर्स रहेंगे, मजदूर होंगे, तो उनको कितना मजदूरी मिलेगा, ठीक है। अपने को यहाँ पे रुपीज़ में आंसर आएगा।
तो देखिए आप यहाँ पे दो कॉल, यहाँ पे आप सपोज कर लेना let the wages of 40 labourers be x rupees. ठीक है, हमने स्टार्टिंग में सपोज कर लिया है कि 40 लेबरर्स का जो अमाउंट है या वेजेस है वो हो जाएगा एक्स रुपीज़। अब यहाँ पे आप ऐसे एक कॉलम बना लेना, फर्स्ट में रहेगा नंबर ऑफ लेबरर्स। देखिए 25 लेबर्स हैं, 25 लेबरर्स का उनका वेजेस कितना है 1250। आपसे पूछा गया है 40 लेबरर्स का, तो हमको नहीं मालूम है अभी, तो हमने सपोज क्या कर लिया एक्स। अब फिर से हम फॉर्मूला लगाएंगे डायरेक्ट वेरिएशन का, जो कि हमारे पास x one upon y one is equals to x two upon y two. X one y one है, ये एक्स टू और ये वाई टू है। तो आइए पुट करते हैं एक्स वन, एक्स वन किसके इक्वल है 25 के, वाई वन इक्वल है 1250 के, equal to x two equal है 40 के और वाई टू इक्वल है एक्स के। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, एक्स का मल्टीप्लाई 25 से और 1250 का मल्टीप्लाई 40 से, तो ये हो जाएगा हमारे पास 25x और ये हो जाएगा 40 इंटू ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी। अब अपने को इस x का वैल्यू फाइंड करना है, तो जो 25 है ना वो इनके अपॉन में आ जाएगा। So x is equals to हो जाएगा 40 इंटू ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी अपॉन 25। देखिए इन ये दोनों कट जाएगा, 25 वन या 25, 25 फाइव ज़ा 125 एंड 25 ज़ीरो ज़ा 0, तो ये कुछ हो जाएगा 40 इंटू फिफ्टी। इनका मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखिए इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे 20 और ये डबल ज़ीरो है तो डबल ज़ीरो, ठीक। So x is equals to value क्या आ जाएगा 2000, ये 2000 एक्चुअली में रुपीज़ में आ जाएगा, ठीक है। तो 40 लेबरर्स का जो वेजेस है वो कितना हो जाएगा 2000 रुपीज़। ये आपका आंसर आ गया। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। A dealer gets a commission of rupees 73 for selling item worth rupees 1000। How much commission will he get on selling item of rupees 100? देखिए कोई डीलर है, वो किसी सामान को जब वो बिकवा रहा है किसी को तो उसको आ, कमीशन मिल रहा है 73 रुपीज़। 73 रुपीज़ कमीशन किस में से मिल रहा है 1000 में से। वो कोई 1000 का सामान किसी को वो अपने कस्टमर को वो दिलवा रहा है तो उसको कमीशन मिल रहा है 73 रुपीज़, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है जब वो 100 रुपीज़ का कोई सामान बिकवाएगा तो उसको कितना कमीशन मिलेगा, ठीक है। 1000 में कमीशन मिल रहा है उसको 73 रुपीज़। आपसे पूछा गया 100 रुपीज़ में उसको कितना कमीशन मिलेगा, तो हम सपोज कर लेंगे उसको 100 रुपीज़ में एक्स कमीशन मिलेगा। A dealer Gets commission of X rupees for selling item hundred. ठीक है, उसको हमने सपोज क्या कर लिया है कि हंड्रेड रुपीज़ में उसको कमीशन मिल रहा है एक्स रुपीज़। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है वो आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा बच्चों, तो इसको आप लोग बनाइएगा। अब देखते हैं कमीशन, कमीशन कितना है, पहले में सेवन सेवेंटी थ्री है। ठीक है, तो सेवेंटी थ्री यहाँ पे हम लिखेंगे और आइटम का जो कॉस्ट क्या था वो था हंड्रेड वन थाउजेंड। ठीक है, फिर आपसे पूछा गया है कि हंड्रेड रुपीज़ जब होगा तो कमीशन कितना मिलेगा, तो हमने कमीशन क्या सपोज कर लिया एक्स। अब हम फिर से फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ कर लेंगे जो कि हमारे पास X one upon Y one is equals to X two upon Y two, X one Y one X two Y two, X one seventy three Y one one thousand equal to X two, X two equal X के और वाई टू इक्वल है हंड्रेड के। ठीक है, अब अपन क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, सेवेंटी थ्री का मल्टीप्लाई हंड्रेड से और वन थाउजेंड का मल्टीप्लाई एक्स से कर लेंगे। इसका इससे करेंगे तो ये एक्चुअल में हो जाएगा वन थाउजेंड एक्स और ये हो जाएगा हमारे पास सेवेंटी थ्री इंटू हंड्रेड। अब अपने को तो ये इस एक्स का वैल्यू फाइंड करना है, तो ये जो वन थाउजेंड है वो इनके अपॉन में आ जाएगा। So X is equals to seventy three into hundred और ये अपॉन में आ जाएगा वन थाउजेंड। ये हंड्रेड से डबल जीरो और ये इधर का डबल जीरो कट जाएगा। अब ये बच गया seventy three upon ten. Seventy three को आप टेन से डिवाइड करेंगे, इसका वैल्यू आ जाएगा seven point three, seven point three. ठीक है, मीन्स सेवन रुपीज़ थ्री पैसे, या इसको आप थर्टी पैसे भी लिख सकते हैं। तो देखिए हमारे पास x का वैल्यू क्या आ जाएगा ये, तो डीलर को हंड्रेड रुपीज़ में, हंड्रेड रुपीज़ में कमीशन कितना मिलेगा उसको, सेवन रुपीज़ थर्टी पैसे ये कमीशन मिलेगा। और वन थाउजेंड में कितना कमीशन मिल रहा था, सेवेंटी थ्री, और हंड्रेड रुपीज़ में उसको कमीशन मिलेगा सेवन रुपीज़ थर्टी पैसे। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, a man can read one hundred eighty words in one minute, how much time will it take by him to read seven hundred sixty eight words. एक आदमी है जो एक मिनट में 180 वर्ड्स रीड कर लेता है, तो आपसे पूछा गया है कि उसी आदमी को 768 वर्ड्स रीड करने में कितना टाइम लगेगा। ठीक है, यहाँ पे टाइम अपने को मिनट में बताना रहेगा। तो देखिए यहाँ पे अब हम क्या कॉलम क्या बना लेंगे, नंबर ऑफ वर्ड्स, टाइम जो है वो मिनट में रहेगा। देखिए नंबर ऑफ वर्ड्स कितने हैं, 180 वर्ड्स को रीड करने में कितना टाइम लगा, वन मिनट। ठीक है, आपसे पूछा गया है 768 वर्ड्स को रीड करने में कितना टाइम लगेगा। हमने क्या सपोज कर लिया यहाँ पे एक्स, फॉर्मूला लगाएंगे X one upon y one is equals to x two upon y two. X one y one और ये है एक्स टू और ये वाई टू। आइए एक्स वन वाई वन का वैल्यू रखते हैं यहाँ पे वन एटी अपॉन वन, फिर एक्स टू इक्वल है सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट के और वाई टू इक्वल है एक्स के। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इस वन का मल्टीप्लाई इससे करेंगे सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट से और वन एटी का एक्स से हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one hundred eighty x is equals to one का करेंगे तो ये चेंज नहीं होगा, six seven hundred sixty eight. X का वैल्यू फाइंड करना है तो वन एटी इसके अपॉन में आ जाएगा, so x is equals to seven hundred sixty eight upon one eighty. देखिए पहले इनको अपन सिक्स के टेबल से काटते हैं, ठीक है। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स जीरो जा। अब देखिए सिक्स वन जा वन कैरी हो गया, सिक्सटीन हो गया, सिक्स टू जा, फिर अब फोर कैरी हो जाएगा, ठीक है। तो सिक्स एट जा होता है फोर्टी एट, मीन्स ये हो जाएगा सिंप्लीफाई फॉर्म हो जाएगा one hundred twenty eight upon thirty. अब इनको आप टू के टेबल से डिवाइड कर सकते हैं। देखिए टू सिक्स ज़ा, टू फोर ज़ा एंड टू फिफ्टीन ज़ा, तो सिक्सटी फोर अपॉन फिफ्टीन आ गया, ठीक है। तो देखो इसको और जब अपन सॉल्व करेंगे, सिक्सटी फोर को आप डिवाइड कर देंगे फिफ्टीन से, तो इसका वैल्यू आ जाएगा फोर पॉइंट टू सिक्स समथिंग, ठीक है। या देखिए इसी को आप मिक्स फ्रैक्शन में लिखते तो आप लिखते फोर फोर अपॉन फिफ्टीन और अपना जो मिनट में आ जाएगा, मीन्स एक्स का जो वैल्यू है एक्चुअल में वो आ जाएगा फोर पॉइंट टू सिक्स मिनट, ठीक है। तो seven hundred sixty eight words read करने में फोर पॉइंट टू सिक्स मिनट्स लग जाएंगे।